Guys, this is it. This is world's first AI smartphone और मैं बताने वाला हूं कि ये फोन कैसे सब कुछ बदलने वाला है। यस, दिस चेंजेस एवरीथिंग, क्योंकि हमारे पास में है ये samsung का Galaxy S24 Ultra with Galaxy AI। तो आज आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, लाइक और शेयर करते हैं और हम करते हैं इसी को अनबॉक्स और थोड़ा डिटेल में चेक करते हैं कि क्या एक्सपीरियंस होने वाला है यूज जब हम करने वाले हैं वर्ल्ड्स फर्स्ट AI smartphone. Namaskaar Dosto, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं Technical Guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों शुरुआत करते हैं मतलब unboxing के साथ में, और यहाँ पे हमको चारों तरफ galaxy AI जो है उसकी ब्रांडिंग मिल रही है ऑफ कोर्स। और जैसे हम इस बॉक्स को ओपन करते हैं, आहा भाई इसका देखो फील ही कुछ अलग है, क्योंकि हमारे पास में है ये, this is the all new Samsung Galaxy S24 Ultra, नए नए टाइटेनियम ग्रे कलर में है। बिना वेस्ट किए सबसे पहले इसकी सील को हम ब्रेक कर लेते हैं, और जो ये पील करने वाला एक्सपीरियंस होता है ना, ये मतलब बहुत अच्छा बनाया जाता है। ऐसा लगता है कि एकदम ऐसा आपका पहला जो एक्सपीरियंस है बॉक्स को ओपन करने का वो थोड़ा फ्रेश हो जाता है। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात, India में बना है। जी हाँ, the phone is made in India because Samsung की सबसे बड़ी फैक्ट्री India में है। कितनी खुशी की बात है। और जैसे हमने इसको ओपन किया, just look at this, Samsung Galaxy S24 Ultra titanium grey colour में, काफी ऐसे ठंडा फील हो रहा है। जी हाँ, रियली काफी ठंडा है टच करने में। और इधर हमारे पास में we have this section, okay, reading material, SIM tool and USB C cable. और गाइस अब करते हैं वो बात जो करने में बहुत मजा आता है, and let's boot it up, let's have a closer look. आपको बताऊंगा फिर फोन में अंदर क्या क्या पैक किया है samsung ने। बस देखो फोन जो है वो ऑन हो गया है और आपने देख लिया है कि कैसा है इस फोन का एक you know ऐसा थोड़ा अच्छे वाला सा लुक। लेकिन आपको पता है क्या, फोन जो है ना वो अंदर से इतना ज्यादा अच्छा है, या बोलूं कि इतना ज्यादा स्मार्ट है कि मेरा मन कर रहा है इसको मैं बोल दूं कि ये है the smartest smartphone, again all thanks to Galaxy AI। And Galaxy AI जो है वो मेन तीन जगहों पे काम करता है और पूरे मोबाइल के एक्सपीरियंस को एलिवेट करता है। जो तीन चीजें हैं ये है कनेक्ट, क्रिएट एंड प्ले, मतलब how we connect, how we create and how we play, ये तीनों चीजें एक मोबाइल फोन में जो हम आज तक करते आए हैं वो सब पीछे छूटने वाली हैं और galaxy AI आने के बाद में समझ लो एक्सपीरियंस एकदम अलग लेवल पे जाने वाला है। अगर हम बात करते हैं सबसे पहले कनेक्ट के बारे में, तो दोस्तों कनेक्शन जो है मोबाइल फोन, फोन मतलब क्या, फोन कॉल, बातचीत। और यहाँ पे galaxy AI ने एकदम अलग लेवल पे सीधा छक्का मारा है, बिकॉज हमको जो ऑप्शन मिलता है लाइव कॉलिंग के दौरान कि कैसे लाइव कॉल पे you can use AI live translate. तेरह अलग-अलग लैंग्वेजेस के अंदर सपोर्ट है, इंक्लूडिंग हिंदी। आप एक तरफ से हिंदी में बोलो, सामने कोई इंसान अगर इंग्लिश में बोल रहा है, स्पेनिश में बोल रहा है, यू नो तेरह लैंग्वेज की लिस्ट है और ये आगे और बढ़ने वाली है। आप लाइव फोन कॉल पे, मजे की बात, सामने वाले इंसान के पास में अगर एक लैंडलाइन फोन भी होगा ना, ये स्टिल काम करता है और सारी प्रोसेसिंग ऑन डिवाइस होती है, यानी कि फोन कॉल्स बिल्कुल सिक्योर रहेंगी। ये डेमो देखो और एकदम मतलब जादू लगने वाला है आपको।
I was saying that you are doing something special today.
Oh yes, I was about to go out for dinner. Do you want to join?
हाँ, मैं रात के खाने के लिए बाहर जाने वाला था। क्या आप शामिल होना चाहते हैं?
अ, आज कुछ खास प्लान करते हैं, फ़िल्म देखने चलें?
Let's go to see the movie today.
Sounds good. We can also go for movie with dinner. Uh, want to meet at 7 p.m. tonight?
अ, ठीक है, तो रात को सात बजे मिलते हैं।
See you at seven o'clock in the night.
अब यू नो व्हाट, देखो ये तो मैजिक है, लेकिन ये मैजिक और आगे एक्सटेंड हो जाता है with the help of chat assist. और जो एआई चैट असिस्ट है, अगर आप किसी से चैट कर रहे हो, फिर चाहे वो कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन हो, मतलब आपने किसी को इंस्टा पे कनेक्ट किया है, व्हाट्सएप पे कनेक्ट किया है, डायरेक्टली आप अपनी लैंग्वेज में लिखो, सामने जाएगा दूसरी लैंग्वेज में, और बड़े आराम से आप लाइव मतलब नो चैटिंग करते करते जो ट्रांसलेशन है उसको क्लियरली देख पाओगे। इनफैक्ट जो आप लिख रहे हो उसकी टोनालिटी को भी चेंज कर सकते हो, मतलब जो आपने लिखा है वो आपको फॉर्मल चाहिए, थोड़ा कैजुअल चाहिए, थोड़ा सा रोमांटिक चाहिए, मतलब you know you can play with all that. तो ये बहुत इंटरेस्टिंग चीज है। और फिर आता है मेरा personal favourite, and my personal favourite is this. You just need to do this, which is circle to search. मतलब कई बार ऐसा होता है ना कि हम इंस्टाग्राम खोल रहे हैं या हम किसी भी जगह पे हैं, यू नो कोई भी हमारे सामने एक ऐप खुली हुई है, वो कुछ दिख गया उसमें, अब अगर वो चीज़ सर्च कर, सर्च करने के लिए भैया बहुत बड़ा हेडेक था आज तक तो, लेकिन अब just long press the home button और सामने आपको जो चीज़ सर्च करें उसको बस सर्कल कर दो और इंस्टेंटली आपको वो सर्च करके फ़ोन बता देगा कि भैया क्या आइटम है, आपको तुरंत वहीं से उसको खरीद लेना है या कुछ और डिटेल्स जाननी है, कुछ फॉलो क्वेश्चंस पूछने हैं।
I would say दोस्तों circle to search is a complete game changer. और मतलब इसके अलावा जो हमारे कनेक्शन वाली बातें हैं ना वो और आगे निकल जाते हैं, बिकॉज अगर हम बात करते हैं यहाँ पे नोट्स की फॉर एग्जांपल, तो नोट्स में हमारे पास में ऑर्गेनाइज करने का बहुत इंटरेस्टिंग ऑप्शन है। आप बड़े ईजी तरीके से नोट्स अगर लिखते हैं बहुत ही लंबे लंबे, ये फोन हेडर्स वगैरह बना देगा, सीधा टॉपिक्स में जो है वो डाल देगा, चीजों को समराइज कर देगा। अगर आप वॉइस रिकॉर्डर को काम में ले रहे हैं तो ये सीधा उसकी ट्रांसक्रिप्ट बना देगा और स्मार्टली समराइज भी कर देगा। मतलब सोचो कितना टाइम बचाने वाला है ये सारा काम, ये इंटरनेट के ऊपर भी करने वाला है। अलग-अलग वेबसाइट्स के ऊपर अगर आप जाते हैं सीधा वहीं से आप समरी देख सकते हैं। मतलब यार फोन जो है वो डेफिनेटली मेरे ख्याल से इन ऑल these regards बहुत इंटरेस्टिंग काम करने वाला है। और अब देखो कनेक्शन हमारा सॉलिड हो गया है फोन का। अब बात करते हैं क्रिएशन की। क्रिएशन के पॉइंट ऑफ व्यू में जो Camera सेटअप है ना ये बहुत एडवांस्ड है, आपको बताऊंगा आगे कि exactly what is the hardware here. But अगर हम एआई की बात करते हैं तो यहाँ पे जो नया प्रो विजुअल इंजन है वो आपको देता है पहली बात तो बहुत अमेजिंग इमेज क्वालिटी। मतलब लो लाइट शॉट्स की अगर हम बात कर लें, मतलब नाइटोग्राफी, आप 5x जूम पे 8K वीडियोस बना रहे हो, आप 5x जूम पे लो लाइट में पोर्ट्रेट शॉट्स क्लिक कर रहे हो, नो मतलब ऑल these things कंबाइंड जो सैंपल्स आप फिलहाल देख ही रहे हो ये बहुत अच्छे निकल के आ रहे हैं इस फोन के। तो मतलब ये जो चीजें हैं ये बहुत इंटरेस्टिंग उनको बनाती है। बट एआई जो है वो फोन की गैलरी में बेक्ड इन है। मतलब आप अगर किसी भी फोटो पे सीधा एक स्वाइप करते हैं तो आपको बताएगा एआई कुछ सजेशंस जो उस फोटो में आपको लगाने चाहिए उसको और एनहांस करने के लिए। और अगर आपको पूरा कंट्रोल चाहिए, एआई एडिटिंग अलग लेवल पे है। मतलब आपने सब्जेक्ट को हाईलाइट किया, आप मूव अराउंड कर सकते हो, आप चीजों को उसमें से रिमूव कर सकते हो। आपकी अगर किसी ने फोटो थोड़ी ऐसी टेढ़ी खींची है और थोड़ा सा फ्रेम को आपको सीधा करना है तो वो जो बाकी के मिसिंग एलिमेंट्स हैं फोन सीधा उनको जनरेट कर देगा with the power of generative AI. मतलब galaxy एआई जो है ना ये हर एक एंगल से काम करता है। एचडीआर वर्क्स फैंटास्टिक। अगर हम बात करते हैं डिजिटल एनडी फिल्टर की तो फोन में वो भी है, मतलब ऑल अक्रॉस बहुत अच्छे से काम करती है चीजें। और in fact one of my personal favourite AI slow motion. आपने एक वीडियो बनाया जो कि एक नॉर्मल वीडियो है, बट आप एआई की हेल्प से केवल प्रेस एंड होल्ड करके एक प्रीव्यू देख पाएंगे उस वीडियो का स्लो मोशन में, और एआई जो है वो फ्रेम्स फिल कर रहा है बीच में। सोचो आप कितना फास्ट ये काम हो रहा है। और अगर आपने उसको एक्सपोर्ट करना है, एडिट में आकर तुरंत एक्सपोर्ट लगाओ और आपको एक नॉर्मल वीडियो मिलता है एकदम स्लो मोशन में converted, all thanks to AI. मुझे समझ नहीं आ रहा है कि ये कैसे काम होता होगा, but it's completely like a magical feeling. और देखो कनेक्शन हो गया, क्रिएशन हो गया, अब बात करते हैं मस्ती की, हाउ वी प्ले.
और भाई प्लेइंग की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे जो वेपर चैम्बर है वो भी 1.9 टाइम्स बड़ा हो गया है। Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 की ताकत यहाँ पे पैक्ड है। हमारे पास में रे ट्रेसिंग का सपोर्ट है। तो गाइज अगर आप गेम्स वगैरह खेल रहे हो या you know अगर आप इस फोन को यूज कर रहे हो फॉर योर प्ले नीड्स, तो बड़े आराम से जो है वो आपको पूरा मजा मिलने वाला है। और इनफैक्ट मजा इसलिए भी मिलेगा क्योंकि यहाँ पे जो स्क्रीन है अलग लेवल पे हमने गेम खेला है, बिकॉज हमारे पास में ये अभी 2600 निट्स की पीक ब्राइटनेस को सपोर्ट करता है। samsung का Dynamic AMOLED 2x screen 1 to 120 hertz के बीच में जा सकता है। क्वाड एचडी रेजोल्यूशन है और 75% तक ही रिफ्लेक्शंस को और कम कर देता है। और जो प्रोटेक्शन है वो कॉर्निंग गोरिल्ला आर्मर की है। तो मतलब स्क्रीन में जैसे बेजल्स एकदम और पतली हो गई हैं, तो गेमिंग वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से या अगर आप वीडियोस वगैरह भी देख रहे हैं, प्ले अगर आप you know करना चाहते हैं इस फोन के साथ में, तो the play become so much fun. इसके अलावा you know if I talk about some more thing related to this phone, 5000 M H की बैटरी है जो आपको इस पूरे ऑप्टिमाइजेशन के साथ में बहुत अच्छा एक लंबा बैकअप देने वाली है। And then we have fast wireless charging, fast reverse wireless charging. आप इसको केबल से चार्ज करो, वायरलेसली चार्ज करो, मतलब all across all that is of course taken care of, उसमें कुछ डाउट ही नहीं है। अगर हम बात करते हैं फोन के कुछ और फीचर्स के बारे में, तो गाइस ये जो फोन है टाइटेनियम का बना है। जी हाँ, टाइटेनियम का फ्रेम है इसमें। एंड काफी आइकॉनिक ये जो पूरा डिजाइन है, boxy design of the Samsung Galaxy you know ultra lineup, वो ये फोन कैरी करता है अपने साथ में। थोड़े से एजेस जो है वो हल्का सा एक कर्वेचर अपना कम करके आए हैं इस बार, बिकॉज सामने का जो स्क्रीन है वो फ्लैट हो गया है, काफी और इंटरेस्टिंग इस फोन को बना देता है। बटन सपोर्ट्स के बारे में देख लें अगर हम, तो यहाँ पे राइट साइड में हमारे पास में साइड में ये पावर लॉक अनलॉक बटन है, इसके ठीक ऊपर वॉल्यूम रॉकर है। ऊपर की तरफ हमारे पास में यहाँ पे दो होल्स हैं for microphone, left is all clean. नीचे हमारे पास में, ओहो, इसको हम कैसे भूल सकते हैं ना, ये तो फोन की, अ, मेन पहचान है जो कि एस पेन साथ में मिल जाता है। टाइम पास करना तो आप क्लिक कर सकते हो, ऐसे काफी एक अच्छा एक्सपीरियंस निकल के आता है। फिर स्पीकर ग्रिल है, यूएसबी सी पोर्ट है, प्राइम माइक्रोफोन है और एक ड्यूअल सिम ट्रे आपको मिल जाती है। पीछे again we have this nice matte finish with a quad camera system. और Camera बहुत एडवांस है, मतलब आपको बताऊंगा एग्जैक्टली कि Camera में क्या चीजें करी है samsung ने। नीचे samsung की ब्रांडिंग है and I mean titanium design के साथ में फोन डेफिनेटली बहुत अच्छा फील होता है। और इनफैक्ट नया नया फोन है तो चलो टेबल पे डेंट आया, लिटरली यहाँ पे डेंट आया है टाइटेनियम से, लेकिन फोन, फोन को क्या होना है, फोन तो एज इट इज चल रहा है। तो इस कैमरे अगर हम बात करते हैं ना, थोड़ा सा डिटेल में जाके देखते हुए देखो हमने वो एआई एडिटिंग देख ली है, but the hardware here is again really enhanced. यहाँ पे लगा है 200 मेगापिक्सल्स का main camera with O I S of course, और बहुत इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स हमको दे देता है। हमारे पास में फिर यहाँ पे ऊपर लगा है ये 12 मेगापिक्सल्स का Camera ultra wide angle shots के लिए, अमेजिंग रिजल्ट्स अगेन। फिर हमारे पास में जो तीसरा Camera है यहाँ पे आप देख रहे हो ये, ये है 10 मेगापिक्सल्स का विद 3x ऑप्टिकल जूम। और यहाँ पे samsung ने एक अलग गेम खेला है इस बार, बिकॉज हमको मिलता है 50 मेगापिक्सल का Camera विद 5x पेरिस्कोप जूम। तो यहाँ पे अभी क्योंकि हमारे पास में एक बड़ा सेंसर आ गया है ना, एक अलग तरीके से samsung हमको क्वाड टेलीफोटो शॉट्स दे सकता है, मतलब क्वाड टेली लेंसेज इसमें पैक कर दिए गए हैं। मेन Camera के अलावा 2x, 3x, 5x और 10x आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देने वाले हैं। In fact you can go all the way up to 100x। और मैंने देखी है क्वालिटी, मतलब यू नो वो क्यूआर कोड इतना छोटा आप बहुत दूर से स्कैन कर सकते हो। तो Camera परफॉर्मेंस डेफिनेटली बहुत अमेजिंग है, शॉट्स आप सभी के सामने हैं। अगर हम बात करते हैं सेल्फी Camera की, फॉर ऑल सेल्फी लवर्स, तो हमारे पास में यहाँ पे लगा है सामने एक 12 मेगापिक्सल का सेल्फी Camera और सारे एग्जांपल्स आपके सामने हैं भाई कि कैसा है इस Camera की परफॉर्मेंस का exactly result. And I am sure कि आपको मजा आ रहा है इस फोन को देखते हुए। और ओवरऑल देखो मजे का जो एक्सपीरियंस है ना वो आपको इसलिए भी मिलेगा because this phone is giving you a lot, क्योंकि हमारे पास में samsung का फिर पूरा इकोसिस्टम है, नॉक्स की प्रोटेक्शन है, samsung वॉलेट की अगर हम बात कर लेते हैं, बाकी galaxy डिवाइसेस का कैसे कंप्लीटली यू नो ब्लेंड हो जाता है। अब दोस्तों आपको बताता हूँ फोन में इंटरनल्स क्या हैं। तो देखो screen is 6.8 inches, quad H D plus, तो बहुत अच्छा आपको पूरा मजा मिलने वाला है इन टर्म्स ऑफ कलर्स। और samsung है और डिस्प्ले की अगर हम बात कर लें तो you know Samsung is the champion. Internals Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, साथ में बारह जीबी की रैम है, तीन अलग वेरिएंट्स हैं, two fifty six GB, five one two GB और in fact one TB storage के हिसाब से। जो सॉफ्टवेयर है वो फिलहाल लेटेस्ट वन you आई 6.1 है, android 14 के ऊपर ही आता है। एंड samsung ने प्रॉमिस किया है 7 सालों तक सिक्योरिटी अपडेट्स देने का और 7 जनरेशंस तक ओएस अपग्रेड्स देने का, विच इज रियली मतलब यू नो एकदम रिमार्केबल फ्रॉम samsung. बाकी अगर हम बात करते हैं इस फोन की तो I P sixty eight rating भी है इसमें, और आपको पता है भैया all the bells and whistles of a typical Galaxy flagship आपको इस फोन में मिलती हैं। बट यू नो व्हाट, मतलब really makes this phone powerful is the inclusion of Galaxy AI. और मैं सिर्फ इसलिए बोल रहा हूं ना क्योंकि उसका एक मेन रीजन है, एंड द रीजन इज कि यार देखो एआई की जब हम बात करते हैं ना तो मतलब लगता है कि अच्छा चल ठीक है एक जगह पे थोड़ा सा कुछ हो गया है, बट यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि samsung ने ध्यान देते हुए जैसे इस चीज को डेवलप किया है कि कैसे हमारी डेली लाइफस्टाइल में काम आएंगी चीजें यार। मतलब फोन पे हम बात कर रहे हैं, कितना इंटरेस्टिंग हो गया है कि आप किसी तीसरी कंट्री में कोई टेंशन नहीं है, फोन लगा रहे हैं, लोकल रेस्टोरेंट में बात करनी है, आपको सारा काम हो जाएगा, फोन पे लाइव ट्रांसलेशन हो जाएगा। आप इनफैक्ट इंटरप्रेटर को यूज कर सकते हो, मतलब ऑफलाइन फोन कैसे रखो, स्क्रीन में दो हिस्से बन जाएंगे, बहुत इजीली वो लैंग्वेज को ट्रांसलेट कर देता है। चैट कर रहे हो, नो इश्यूज, ट्रांसलेशन वहां भी हो जाएगा, आपकी राइटिंग स्टाइल्स को एनहांस कर देगा, नोट्स को समराइज कर देगा, सर्कल टू सर्च, मतलब you know all these things. फिर Camera में एआई वाले एडिटिंग हो गई है, मेरे को लगता है कि काफ़ी एक लाइफस्टाइल को एनहांस करने वाला ये प्रोडक्ट है फ्रॉम samsung. और इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं from sustainable point of view, तो of course the packaging is made up of 100% recycled paper. Phone में भी samsung ने और काफ़ी एलिमेंट्स जो इंक्लूड कर लिए हैं जो कि रिसाइकल्ड हैं, which is good for the environment. और अगर हम बात करते हैं प्राइस की, तो यहाँ पे जो इसका बेस वेरिएंट है उसकी प्राइस है one lakh twenty nine thousand triple nine rupees. फिर आता है variant five one two G B के साथ में, जिसकी प्राइस है one lakh thirty nine thousand triple nine rupees. और फिर आता है वन टी बी वाला वेरिएंट जिसकी प्राइस है one lakh fifty nine thousand triple nine rupees. But काफ़ी इंटरेस्टिंग ऑफर्स चल रहे हैं फिलहाल samsung से, because it's the pre booking phase. तो स्टोरेज अपग्रेड आपको मिल जाएगी, सीधा डबल स्टोरेज आपको मिल जाएगी, और उसके अलावा कुछ कार्ड ऑफर्स वगैरह भी हैं। तो मतलब the price really is very aggressive. So guys this is it. जैसे मैं बोल रहा हूँ ना, मतलब this really is an amazing experience. मतलब जब आपको वीडियो में मैजिक फील हुआ है, अगर आपको और बेटर फील करना है ना, मतलब इन रियल लाइफ, तो आप नजदीक में किसी स्टोर में जाओ, इस फोन को सामने सारे काम करते हुए देखो, तब आप एग्जैक्टली फील करोगे the power of Galaxy AI, because I am telling you एकदम माइंड ब्लोइंग एक्सपीरियंस है। और मोबाइल फोन को इतना ज़्यादा स्मार्ट ये बना रहा है, मतलब भाई लगता है कि this is the smartest smartphone. जैसे आप बताओ आपको वीडियो कैसा लगा, अगर पसंद आया तो नीचे अपना लाइक करते हुए, सब्सक्राइब करते हुए कमेंट करना मत भूलना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।